Hello friends, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपके पास कोई पुराना youtube channel है और उसे आप यूज नहीं करते, उसे permanently delete करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में आपको सबसे सरल तरीका बताने वाला हूं, step by step सिखाने वाला हूं कैसे अपने youtube channel को डिलीट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहें और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को like करना और चैनल पर नए हैं तो subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दें। तो दोस्तों, आपको अपने youtube channel को डिलीट करने के लिए दोस्तों आपको यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सिंपली आपको राइट साइड में दिखाई दे रहे अपने जीमेल वाले लोगों पर क्लिक करना है, यानी अपने चैनल वाले लोगों पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों चैनल वाले लोगों पर क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मैनेज योर गूगल अकाउंट। तो सिंपली आपको मैनेज योर गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों मैनेज योर गूगल अकाउंट पर क्लिक करेंगे उसके बाद गाइज कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों अपना youtube channel delete करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा एंड प्राइवेसी का। तो आपको डेटा एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों डेटा एंड प्राइवेसी पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों ऐसा इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है। जैसे दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे और दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड और डिलीट योर डाटा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट ये गूगल सर्विस, जो कि हमें youtube channel delete करना है तो आपको डिलीट ये गूगल सर्विस पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों डिलीट ये गूगल सर्विस पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर थोड़ी प्रोसेसिंग होगी। उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों अपना youtube channel delete करने के लिए सबसे पहले आपको खुद को वेरीफाई करना होगा, यानी यहाँ पर अपने Gmail id ka password डालना होगा। दोस्तों अगर आपने Gmail id ka password भूल गए हैं तो उस पर हमने एक कंप्लीट वीडियो बनाया कि अपने Gmail id ka password kaise pata kar सकते हैं। तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वो वीडियो इस वीडियो के एंड स्क्रीन में भी मिल जाएगा। तो दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पर अपनी Gmail id ka password जो है डाल देना है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर अपने Gmail id ka password डाल देते हैं। पासवर्ड डालने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
जैसे दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर भी थोड़ी प्रोसेसिंग होगी, तब तक आपको वेट कर लेना है। और गाइज तब तक इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों जैसे प्रोसेसिंग होगी उसके बाद दोस्तों password डालने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है यूट्यूब मिल जाता है। तो दोस्तों यूट्यूब के साइड में आपको डिलीट वाला आइकन मिल जाता है। तो दोस्तों आपको youtube channel को डिलीट करना है तो दोस्तों सिंपली आपको डिलीट वाले आइकन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों डिलीट वाले आइकन पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपके चैनल का नेम मिल जाएगी और जिस चैनल से आपकी Gmail id है दोस्तों मतलब तो आपकी यहाँ पर Gmail id भी मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, I want to hide my channel, I want to permanently delete my content. तो आपको permanently डिलीट करना है तो सिंपली आपको I want to permanently delete my content पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको दो बॉक्स मिलेंगे। तो दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली दोस्तों आपको इनको टिक कर, उसके बाद सिंपली आपको डिलीट माय कंटेंट पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों डिलीट माय कंटेंट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए आपको दोबारा अपनी Gmail id को डालना होगा, जो कि दोस्तों आपको ऊंचे मिल जाती। तो सेम Gmail id को जो है दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी डाल लेना है। तो चलिएगा जी, हम यहाँ से अपनी Gmail id को डाल लेते हैं। Gmail id डालने के बाद सिंपली दोस्तों आपको डिलीट माई कंटेंट पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों डिलीट माई कंटेंट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ी प्रोसेसिंग होगी, उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं लिखा हुआ your content being delete. तो दोस्तों अब आपका youtube channel delete हो चुका है। तो इस प्रोसेस को फॉलो करके इजीली आप भी अपने youtube channel को डिलीट कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you so much.